देश की माताओ, बेहनों, बेटियों के मन में नया विश्वास जगाया है आज देश की हर महिला में ये भरोसा जगा है कि भाजपाद सरकार में उनकी सक्रिय भागिदारी को नई बुलंदी मिलने वाली है आज हर बेहन बेटी को साप साप लगता है कि बीजेपी ही नारी गरिमा, नारी सम्मान, नारी सुरक्षा की सबसे बड़ी गारंटी है उन्होंने देखा है कि बीते दस वर्सों में भाजपाने, उन्तक, टॉइलेट, बिजली, गैस, नल से जल, बैंक में खाते, ऐसी बुनियादी सुविदाएं पहुंचाने के लिए कितनी इमानदारी से काम किया है आज वो देख रही है कि कैसे बीजेपी घर, परिवार में, समाज में उनकी आर्थिक भागीदारी बढ़ाने के लिए उन्हें रोजगार, स्वरोजगार के नए अवसर देने के लिए निरंतर काम कर रही है नारी शक्ति का विकास, बीजेपी के विकास मॉडेल का एक महत्वपून स्तंब भी है और इसलिए, इन चुनावों में, महलाओं ने, बहनों बेटियों ने, एक प्रकार से भाजप का के विजेए की पूरी जिम्मेवारी अपने हाथ में उठा ली थी, और भरपूर आशिरवाद दिया है मैं आज पूरी विनम्मता से, देश की हर बहन, बेटी को यही कहूंगा कि आप से जो वाइदा बीजेपी ने किये हैं, वो शत्र प्रतिशत पूरे किये जाएंगे और ये, ये मोदी की गारंटी है और मोदी की गारंटी यानी, गारंटी पूरा होने की गारंटी साथियों, चुझाम नतीजों ने एक और बात स्पस्ट की है बेश का युआ, सिर्फ और सिर्फ विकास चाहता है जहां भी सरकारों ने युआओं के खिलाब काम किया हैं, वो सरकारे सत्ता से बहार हुई हैं चाहे राजस्तान हो, 36 गड़ हो, या तेलंग ना हो ये सारी सरकारे, पेपर लीक और भरती गोटालों के आरोपों में गिरी हुई थी परणाम यह हुआ, कि इन तीनों ही राज्यों में, सत्ता में बैटे दल, अब सरकार से बहार है आज, देश के युवा में, ये भरोसा लगातार बढ़ रहा है कि बीजेपी ही, उसकी आकांशाय समझती है उसके लिए काम करती है बेश का युवा ये जानता है, कि बीजेपी की सरकार, युवा हितेसी होती है युवाओं के लिए, नए आउसर बनाने वाली होती है साथियों, आज देश का आदिवासी समाज में, अब खुल कर, अपनी बात रख रहा है ये वो आदिवासी समाज है, जो कॉंग्रेस की नीतियों की बजह से, साथ दसक तक, पीछे रहा है जिसे आउसर नहीं दिये गए, इनकी जनसेंगे आज, दस करोर के आसपास है हमने गुजरात के चुनाव पर्रामा में भी ये देखा है, जिस कॉंग्रेस ने आदिवासी समाज को कभी पूछा तक नहीं उस आदिवासी समाज ने कॉंग्रेस का सफाया कर दिया यही भावना आज हमने MP 36 गड़ और राजस्थान में भी देखी है इन राज्यों की आदिवासी अंचल की सीटों पर कॉंग्रेस का सुप्रा साफ हो गया है आदिवासी समाज आज विकास के लिए आकांग्षी है और उन्हें बरोसा है कि इस आकांग्षा को सिर्फ और सिरफ भाजपा सरकार ही पूरा कर सकती है मेरे परिवार जनों मैं आज हर राज्य के भाजपा कायरकरताओं की भी सराना करूंगा भूरी भूरी प्रसंशा करूंगा भाजपा और कबल के प्रती आपकी निष्ठा आपका समर्पन अतुन्निय है डबल इंजिन सरकार का मैसेज आपने पूरी मांदारी से जन जन तक पहुँचाया इसी का प्रणाम आज हमें मिल रहा है हमारे राष्टिय देख्षे नद्दाजी जिस प्रकार अपनी नीती रणदीती को अमल में लाए यह विजय उसका भी परणाम है और चुनाव के धर्म्यान उनके परिवार में एक दुखत घटना घटी लेकिन उसके बावजुद भी नद्दाजी भारतिय जनता पार्टी के काहर करता के रूप में दिन रात जटे रहे साथियों राज नीती के इतने वर्षों में मैं हमेशा बविश्यमानियों से दूर रहा मैं कभी बादे बादे और बड़ी बड़ी गोष्णाय नहीं करता हूँ इतने साल हो गए कभी नहीं करता हूँ लेकिन इस बार चुनाओं में मैंने अपना ये नियम भी तोड़ा था मैंने राजस्तान में मावजी महराज को प्रणाम करते हुए उनी की धर्ती पर ये भविश्यमानी की थी कि राजस्तान में कॉंग्रेस सरकार लोट करके नहीं आएगी